आज का हमारा टॉपिक है HPV यानी कि human papilloma virus. आप क्या जानेंगे? HPV क्या है? HPV कैसे फैलता है? क्या HPV से स्वास्थ्य को कोई नुकसान होता है? HPV और बिना इलाज HIV positive patients में क्या असर होता है? HPV से कैसे बचे? vaccine किसको लेनी चाहिए? HPV का HPV का पता कैसे लगता है? HPV कितना सामान्य है और इसका इलाज। सबसे पहले HPV क्या है? HPV एक शॉर्ट फॉर्म है और उसका फुल फॉर्म होता है human papilloma virus. यह वायरस बहुत ही आसानी से फैलता है। HPV के अनेक प्रकार होते हैं, जिनमें से ज़्यादातर HPV के वायरस से अपने शरीर को कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन कुछ HPV के ऐसे प्रकार हैं जिससे हमको जेनिटल warts यानी कि प्राइवेट पार्ट में मसा होता है और कैंसर होने की संभावना होती है। vaccine से यह बीमारी हम रोक सकते हैं। HPV कैसे फैलता है? यदि कोई व्यक्ति HPV से संक्रमित है, उसके शरीर के अंदर HPV के वायरस है और यदि उस व्यक्ति के साथ मुख मैथुन, योनि मैथुन या गुदा मैथुन किया जाता है बिना कॉन्डोम, तो फैलने की संभावना रहती है और कॉन्डोम का इस्तेमाल करने से ये संभावना कम कर सकते हैं, लेकिन ज़ीरो नहीं होती। यदि संक्रमित व्यक्ति को कोई लक्षण या चिन्ह ना हो तो भी यह HPV का वायरस दूसरे इंसान में फैल सकता है। ज़्यादातर किस्सों में HIV का वायरस बॉडी में जाने के और लक्षण दिखने में सालों का समय लगता है। HPV से स्वास्थ्य को क्या नुकसान होता है? ज़्यादातर किस्सों में यह वायरस अपने आप ही शरीर में से निकल जाता है और कोई बीमारी नहीं होती। मैं दोहराना चाहूँगा, ज़्यादातर किस्सों में यह वायरस अपने आप ही शरीर में से निकल जाता है और कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन कुछ लोगों में HPV से जेनिटल warts या कैंसर हो सकता है।
यहाँ पर जेनिटल वार्ट्स मेल या फीमेल दोनों को संभावना होती है। HPV से जो कैंसर होता है वो जेनिटल कैंसर, जिसमें फीमेल का वल्वा यहाँ की प्राइवेट पार्ट का बाहर का भाग और वजाइना यानी कि योनि, और स्त्री और पुरुष में दोनों में एनस में हो सकता है और पुरुष में पेनिस में हो सकता है। इसके अलावा गले के पीछे के हिस्से में और टंग मतलब अपनी जबान और टॉन्सिल्स, वहाँ पर भी HPV के कारण कैंसर हो सकता है, जिसको ओरोफेरेंजियल कैंसर के नाम से भी जाना जाता है। आमतौर पर hpv virus का इन्फेक्शन लगना और कैंसर होना उसके बीच में काफ़ी सालों का या तो दस का दशक का भी वक्त हो सकता है। जेनिटल वार्ट्स जिस टाइप से एच जिस एच एच पी के टाइप से होता है वो सिर्फ जेनिटल वार्ट्स ही करते हैं, वो कैंसर नहीं कर सकते। और जो HPV के वायरस कैंसर करते हैं वो जेनिटल वार्ट्स नहीं कर सकते। कहने का मतलब दोनों किस्म की तकलीफ में तकलीफ के HPV के वायरस अलग-अलग किस्म के होते हैं। यदि कोई इंसान एच I V positive है और वो अपना इलाज नहीं कराता तो उसके अंदर उसकी इम्यूनिटी यानी कि सी डी फोर काउंट कम होने की संभावना होती है। और वैसे व्यक्ति यदि इसको HPV का इन्फेक्शन लगता है तो उसको HPV के कारण बीमारी होने की संभावना बाकी लोगों से बढ़ जाती है। इसीलिए हमेशा यदि किसी का एच I V का रिपोर्ट पॉजिटिव है तो उसको अपनी एच I V की ए आर टी मेडिसिन जल्द से जल्द चालू करना चाहिए और जो जिन लोगों की दवाई चालू है वो कभी बंद ना करे और कभी भूले नहीं। अब HPV से कैसे बचा जा सकता है? एक रास्ता है vaccine, दूसरा है कॉन्डोम और तीसरा है रेगुलर चेकअप। और कम से कम अपने सेक्सुअल पार्टनर्स रखें और रेगुलरली चेकअप कराते रहे। अब vaccine किसको लेनी चाहिए? आमतौर पर सबसे बेहतरीन उसका ऑप्शन यही है कि कोई इंसान अपनी सेक्सुअल लाइफ चालू करता है उससे पहले ही इस vaccine को ले लेना चाहिए। आम वो उम्र रहती है नौ से बारह। यदि कोई इंसान उस उम्र में vaccine नहीं लेना है और लेना चाहता है तो दूसरा ऑप्शन रहता है बारह से छब्बीस साल।
और आम तौर पर 26 साल के बाद यदि कोई लेता है 27 से 45 के साल के बीच में, तो हो सकता है कि उस vaccine की असर उतनी अच्छी ना आए, क्योंकि 27 से 45 साल से पहले ही वो इंसान सेक्सुअली एक्टिव हो चुका होगा और उसको पहले ही hpv का infection आ गया हो, ऐसा बन सकता है। ये जो vaccine है वो hpv के कारण होने वाले कैंसर में 90% की कमी करता है और 6 टाइप के कैंसर को रोक सकता है। और हर पाँच में से चार इंसान को अपने जीवन में कभी ना कभी hpv का infection लगा हो, ऐसा बन सकता है। अब hpv का पता कैसे लगता है, उसका निदान क्या कैसे करते हैं और उसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं। फीमेल में सर्वाइकल कैंसर, सर्वाइकल मतलब जो बच्चेदानी है उसके आगे का पार्ट है उसको सर्विक्स बोलते हैं, या तो बच्चेदानी का मुख भी आप बोल सकते हो। उसमें कैंसर है, कैंसर की शुरुआत हुई है या तो कैंसर है, वो जानने के लिए पैप नाम की टेस्ट होती है जो आमतौर पर रूटीनली रूटीन चेकअप के तहत 30 से पैंसठ साल की उम्र वाले लोगों को करानी होती है। और यदि जिसको HIV है उसको हर साल पैप का एक बार टेस्ट कराना चाहिए। यदि इस पैप टेस्ट में किसी को कोई गल से गड़बड़ी मिलती है तो उसको कंफर्म करने के लिए बायोप्सी का रिपोर्ट डॉक्टर्स करा सकते हैं। और तीसरा होता है hpv test. अब hpv कितना सामान्य है? ये यह एक बहुत ही सामान्य और आम तौर पर देखने वाला infection है और ये बहुत ही आराम से बहुत तेज़ी से फैलने वाला infection है। अमेरिका के एक अध्ययन में पता चला है कि अमेरिका में हाल में आठ करोड़ लोग hpv से संक्रमित है। मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि हाल में अमेरिका की बस्ती पॉपुलेशन करीब 35 करोड़ है, मतलब इंडिया का चौथा भाग। अमेरिका में इंडिया का चौथा बस्ती है पॉपुलेशन से, और जिनमें से आठ करोड़ लोग hpv से संक्रमित है। और हर साल एक करोड़ चालीस लाख लोगों को hpv का infection लगता है और जीवन काल में लगभग हर इंसान को एक बार infection लगने की संभावना रहती है। ये अध्ययन अमेरिका का है, इंडिया का नहीं है। vaccine से पहले हर साल साढ़े तीन लाख अमेरिकन्स को जेनिटल warts होते थे और कभी भी आप कोई भी सौ सेक्सुअली एक्टिव अमेरिकन इंसान को लो तो उनमें से एवरेज एक इंसान को जेनिटल warts होता है।
हर साल अमेरिका में बारह हज़ार से भी ज़्यादा मामले कैंसर के आते हैं, जिसका कारण hpv virus होता है। और स्क्रीनिंग और इलाज के बावजूद भी हर साल अमेरिका में hpv के कारण चार हज़ार लोगों की मृत्यु होती है। वहाँ पे तब जब उसका पॉपुलेशन हमसे एक चौथाई है, वहाँ पर vaccine लगभग हर किसी को दिए जाती है। वहाँ पर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट की फैसिलिटी हमसे काफ़ी अच्छी है, तभी भी यह तकलीफ़ वहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर है। इसका इलाज क्या है? hpv को मार सके ऐसी कोई दवाई नहीं है। वह जिस इंसान का वायरस रहेगा कि जाएगा वो खुद बॉडी डिसाइड करता है अपनी इम्यूनिटी के आधार पर, लेकिन हम किसी दवाई के आधार पर इस वायरस को मार या मार या तो निकाल नहीं सकते। जेनाइटल warts किसी का होता है तो उसका इलाज होता है। यदि कोई इंसान जेनाइटल warts हुआ है और उसका इलाज ना करे तो उसमें तीन संभावना रहती है। इलाज ना करने के बावजूद भी वो warts ठीक हो सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये भी हो सकता है कि वो जितना है उतना ही रहेगा, ना तो बढ़ेगा ना तो कम होगा। और तीसरी संभावना वो भी है कि वो warts बढ़े। warts यानी कि गुप्त रोग में होने वाला जो मसा है वह। यदि किसी को कैंसर, सर्वाइकल प्री कैंसर है, मतलब कि बच्चेदानी का जो मीन्स लेडीज़ के अंदर बच्चेदानी का जो मुख है उसको सर्विक्स बोलते हैं। यदि कैंसर उस कैंसर जो कैंसर प्रॉपर हो जाता है वो, लेकिन कैंसर होने से जो पहले की स्थिति है उसको बोलते हैं प्री कैंसर। यदि हम जब आगे का शुरुआती स्टेज ही है तब हम उसका प्री पैप टेस्ट से पता लगा ले तो उसका इलाज भी मुमकिन है। और यदि किसी को hpv के साथ जुड़े हुए और कोई कैंसर है और उसका शुरुआती स्टेज में पता लगा लेते हैं तब भी हम उसका पूरी तरह से इलाज कर सकते हैं और वो मिट सकता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि रेगुलरली बॉडी चेकअप किया जाए और कैंसर के शुरुआती स्टेज में या तो कैंसर की शुरुआत हो उससे पहले ही प्री कैंसर के स्टेज में हम उसका पता लगा लें। हम हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे नया वीडियो अपलोड करते हैं। यदि आप मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हो तो आप स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज के थ्रू संपर्क कर सकते हो। मैं doctor Ketan Ranpariya, H I V AIDS specialist.
और आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले उस विषय के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। धन्यवाद। हम अगले हफ्ते फिर मिलेंगे।